एक सौ बासठ गेंदों पर 103 रन, 13 चौके, 3 छक्के, जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन। यानी Dharamshala में Rohit Sharma का तूफान आया और उसी तूफान से Rohit Sharma ने England को रुलाया और चारों खाने चित कर दिया। हम डे वन पर जाएं तो डे वन पर जो बल्लेबाज टिका था यशस्वी जायसवाल के साथ सेकंड इनिंग्स में, जब England के 218 पर ऑल आउट होने के बाद आई भारतीय टीम बल्लेबाजी करने, यशस्वी जायसवाल ने भी अपना अर्धशतक जड़ा, पर लेकिन दूसरी छोर से Rohit Sharma अपनी बल्लेबाजी को अटैकिंग मोड पर चलाकर आगे बढ़ते रहे और ओवरऑल बहुत ज़बरदस्त बल्लेबाजी करी। कैलकुलेटिव रिस्क लिए Rohit Sharma ने, क्योंकि बतौर कप्तान बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बल्लेबाजी में भी, अगर कोई कप्तान हो और बल्लेबाज हो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कैलकुलेटिव रिस्क लेना और टीम को एक सेफ पोजीशन में लाकर खड़ा करना, और Rohit Sharma ने उस सेंचुरी से भी वही करके दिखाया। बल्लेबाजी तो बल्लेबाजी पर, लेकिन कप्तानी से भी बहुत ज़्यादा, बहुत अटैकिंग रहे थे Rohit Sharma इस पूरे टेस्ट मैच में। और हैदराबाद के बाद अगर आप देखें बाकी सारे टेस्ट मैच तो अटैकिंग रही और कुछ-कुछ जगह पर उनको डिफेंसिव करनी पड़ी सिर्फ और सिर्फ England को लालच देने के लिए। तो ये बहुत अच्छे मूव थे कुछ Rohit Sharma के कप्तानी से, पर लेकिन कप्तानी के साथ साथ बल्लेबाजी से भी Rohit Sharma ने जो करके दिखाया है, यानी इस पूरी टेस्ट सीरीज में 5 मैचों की Rohit Sharma का ये दूसरा शतक था और दूसरा आया Dharamshala के खूबसूरत मैदान पर और खूबसूरत पारी भी खेली। चांसेस ज़्यादा दिए नहीं Rohit Sharma ने, यानी ज़्यादा अनसेटल थे नहीं Rohit Sharma. और एक बारी सिर्फ अगर आप बात करें डे 2 के लंच सेशन के बीच में जब वो शुरुआत बल्लेबाजी करने आई थे शुरुआत में, तब उसके थोड़ी देर बाद एक चांस दिया था Rohit Sharma ने और उसके बाद से कोई भी चांस नहीं दिया और लगातार अटैकिंग बल्लेबाजी वो करते रहे। चाहे आप बात करें टॉम हार्टली के खिलाफ, चाहे आप बशीर के खिलाफ बात करें उनकी, चाहे आप इवन मार्क वुड के खिलाफ बात करें, चाहे जेम्स एंडरसन के खिलाफ बात करें, तो Rohit Sharma ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया। अपनी 12वीं यानी ट्वेल्थ टेस्ट सेंचुरी पूरी उन्होंने करी, साथ ही साथ 48वीं उनका इंटरनेशनल शतक था ये। और बतौर ओपनर 2019 से टेस्ट में उनके अब 9 शतक हो चुके हैं, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। और उस पूरी टैली में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की उसमें एक इकलौते इंडियन है Rohit Sharma ऐसा कारनामा करने वाले। इवन अगर आप बात करें तो 30 साल की उम्र के बाद Rohit Sharma के 35 सेंचुरी हैं, जो कि उनको सबसे अलग बनाता है इस पूरी की पूरी फेहरिस्त में या लिस्ट में। इवन अगर आप एक और चीज़ की तरफ देखें, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के जब से शुरू हुआ है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के इतिहास में Rohit Sharma के 2500 रन पूरे हो गए हैं और बतौर कैप्टन Rohit Sharma के टेस्ट क्रिकेट में 1000 रन भी पूरे हो गए हैं। तो ओवरऑल ज़बरदस्त बल्लेबाजी Rohit Sharma ने करके दिखाई और लगातार रिकॉर्ड वो तोड़ते जा रहे हैं। पर मेरे लिए रिकॉर्ड और सेंचुरी से ज़्यादा उनकी कप्तानी रही कि कप्तानी से वो कैसे अपने साथी यंगस्टर्स को वो मोटिवेट कर रहे हैं और आगे लेकर जा रहे हैं और टीम को शतक बाय शतक बना बनाकर आगे लेकर जा रहे हैं। शतक आ रहा है उनका बहुत अच्छा है। टेस्ट क्रिकेट में 2019 के बाद से Rohit Sharma का टेस्ट क्रिकेट में ओवरऑल अगर आप देखें तो बहुत अच्छा रोल रहा है और उन्होंने साबित भी करके दिखाया अपने बल्ले से। पर लेकिन एक तरफ अगर हम देखें तो रोहित बॉल वाइट बॉल के बीच भी है और साथ ही साथ उन्होंने अपने आप को रेड बॉल फॉर्मेट में कप्तानी सौंपी जाने के बाद इतना मांझ लिया है, यानी इतना उन्होंने अपने आप को ढाल लिया कि उस पर्टिकुलर फॉर्मेट में, यानी रेड बॉल फॉर्मेट में भी ज़बरदस्त प्रदर्शन Rohit Sharma करके दिखा रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए, बतौर ओपनर तो इस समय India के पास बेहतर विकल्प तो Rohit Sharma के अलावा तो कुछ है नहीं। पिछले कुछ टाइम में जो आलोचक सामने आए थे जब Rohit Sharma का लगातार फ्लॉप शो फ्लॉप शो चल रहा था कि Rohit Sharma आ रहे हैं, अटैकिंग बल्लेबाजी कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बड़े रन नहीं लगा रहे बोर्ड पर, तो सबको पूरे तरीके से जवाब दे दिया कि जब Rohit Sharma सेट होंगे तो कोई गेंदबाज उनको आउट नहीं कर पाएगा। अगर Rohit Sharma आउट होंगे सिर्फ और सिर्फ अपनी गलती से आउट होंगे। ये Rohit Sharma भी हमेशा दावा करते हैं और हम सब ने देख लिया इस पूरी टेस्ट मैच पांच मैचों की सीरीज में। अपनी राय Rohit Sharma की खूबसूरत सेंचुरी के बारे में जो उन्होंने बारहवीं टेस्ट शतक पूरा किया उसके बारे में, अड़तालीसवीं इंटरनेशनल सेंचुरी के बारे में कमेंट सेक्शन में बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।